Hello my dear students and welcome back to the channel. आज के क्लास में हम कंटिन्यू करेंगे अपना financial accounting, जो कि उड़ीसा के सेमेस्टर नंबर वन का पेपर है। बाकी तुम कोई और यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हो तो तुम्हारे सेमेस्टर्स में जरूर पेपर होगा financial accounting. मैक्सिमम सेमेस्टर्स के अंदर सेमेस्टर वन में ही दिया हुआ है और दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर sem-1 पे ही है और कोलकाता यूनिवर्सिटी के अंदर भी sem-1 का पेपर है। और कोई यूनिवर्सिटी से अगर बिलोंग करते हो तो एक बार देख लेना अपना सिलेबस। मेरे हिसाब से हर सेमेस्टर्स में ये जो है वन में ही मिलेगा तुमको, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं सिलेबस को। आज का टॉपिक हम लोग कंटिन्यू करेंगे ledger, जो हम पिछले क्लास में पढ़ रहे थे। ledger के अंदर हम पढ़े थे कि ledger क्या होता है, ledger में ट्रांजैक्शंस को कैसे पोस्ट किया जाता है। आज हम कुछ और एग्जाम्पल्स देखेंगे। पिछले क्लास में हम सिंपल एंट्री का पोस्टिंग देख रहे थे, आज सिंपल एंट्री पोस्टिंग तो करेंगे ही, साथ ही साथ में कंपाउंड एंट्री पोस्टिंग भी करके देखेंगे और फिर ledger को क्लोज करना सीखेंगे, जिसको बोलते हैं बैलेंसिंग। दो टॉपिक था ledger में, एक था पोस्टिंग, दूसरा था बैलेंसिंग। पोस्टिंग हम ऑलरेडी पढ़े थे सिंपल एंट्री वाला, आज कंपाउंड एंट्री पोस्टिंग पढ़ के बैलेंसिंग पढ़ के कंप्लीट करेंगे चैप्टर को। अगर तुम चैनल में नए हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से कर लेना चैनल को, डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, वहाँ एक ऐप का लिंक है, ऐप को डाउनलोड कर लो। हर एक सब्जेक्ट का syllabus, complete videos, notes, practice questions, important questions, सब कुछ अवेलेबल है ऐप के अंदर, ठीक है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कुछ यहाँ पे ट्रांजैक्शंस दिए हुए हैं, हम पहले इसका जर्नल एंट्रीज करके देखेंगे और इसके बाद उसको पोस्ट करेंगे इनटू लेजर्स, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला एक चार, started business with a capital of five lakh in cash. तो एंट्री होगा इसका, हम पढ़े हैं ऑलरेडी जर्नल का चैप्टर, एंट्री होगा cash account debited to capital account, cash account debited to capital, ठीक है। नेक्स्ट नौ तारीख, परचेज गुड्स वर्थ बीस हजार and allowed a cash discount of ten percent. तो नौ चार को परचेज किए बीस हजार का सामान, तो एंट्री होगा परचेज अकाउंट डेबिट ट्वेंटी थाउजेंड। अब उसमें हमको पाँच दस परसेंट का डिस्काउंट मिला, तो दो हजार का डिस्काउंट मिला, तो कितना पैसा देना पड़ा, उन्नीस अठारह हजार टू डिस्काउंट रिसीव्ड दो हजार, ठीक है। Next, sold goods for ten thousand allowed cash discount five percent. तो उन्नीस चार को हम सामान बेचे दस हजार का, पाँच परसेंट डिस्काउंट दिए, कितना पैसा मिला, नौ हजार पाँच सौ।
to sales दस हजार। Clear. Next, paid salary five thousand in cash, salary account debited to cash account five thousand. Clear. तो ये हो गया सारे के सारे ट्रांजैक्शंस। टोटल चार ट्रांजैक्शन हम लोग देख लिए। अब ये चार ट्रांजैक्शन को हम पोस्ट करके देखेंगे इनटू लेजर्स। तो पहला ट्रांजैक्शन देखते हैं कैश टू कैपिटल। तो इसको पोस्ट करते हैं हम। सबसे पहला बनाएंगे ledger which is the cash account, ठीक है, और उसके बाद बनाएंगे कैपिटल अकाउंट। तो entry the cash to capital, तो कैश में लिखेंगे एक चार, ये पिछले क्लास में सीखे थे हम, posting to capital account, amount होगा फाइव लैक्स। क्लियर। और फिर कैपिटल में लिखेंगे बाय कैश, तो कैपिटल में लिखेंगे एक तारीख को क्रेडिट साइड में by cash account five lakh. Clear है ये? तो पहला entry posted. Next entry purchase to cash to discount receive. तो इसको ध्यान से देखना, परचेज में क्या लिखेंगे? परचेज में लिखेंगे to cash to discount received. ठीक है, तो परचेज नाम का ledger ओपन करेंगे, है ना, परचेज नाम का ledger ओपन करेंगे। एंट्री है purchase account debited to cash to discount received. तो परचेज के डेबिट साइड में आएंगे नौ तारीख को, पहला लिखेंगे टू कैश कितना अठारह हजार, और फिर लिखेंगे नौ तारीख को फिर से टू डिस्काउंट रिसीव्ड दो हजार। ठीक है, तो परचेज के डेबिट में लिखेंगे to cash to discount received. Cash में क्या लिखेंगे? कैश में लिखेंगे बाय परचेज, तो कैश में लिखेंगे बाय परचेज। अब अमाउंट क्या होगा, ध्यान देना, अमाउंट होगा जो कैश का अमाउंट है। कैश का अमाउंट कितना है, अठारह हजार। ध्यान रखना बीस हजार नहीं, अठारह हजार जो कैश का अमाउंट है। और एक नया ledger बनेगा, नाम होगा उसका डिस्काउंट रिसीव्ड। अब डिस्काउंट रिसीव में भी हम लिखेंगे क्या, बाय परचेज टू थाउजेंड। क्लियर है ये? तो दो एंट्री पोस्टेड। अब तीसरा entry cash discount allowed to sales. तो कैश में क्या लिखेंगे, कैश में लिखेंगे टू सेल्स। कैश में क्या लिखेंगे, टू सेल्स। कैश के सामने का अमाउंट नौ हजार पाँच सौ, ठीक है। उसके बाद सेल्स और डिस्काउंट अलाउड, दो तो नया कॉलम बनेगा। पहले हम बनाते हैं डिस्काउंट अलाउड, ठीक है। तो एंट्री क्या था, cash account debit, discount allowed account debit, to sales. तो डिस्काउंट अलाउड में भी क्या लिखेंगे, टू सेल्स, डिस्काउंट अलाउड का अमाउंट फाइव हंड्रेड, ठीक है। उसके बाद आएगा नया ledger, दैट इज सेल्स। अब सेल्स तो क्रेडिट हुआ था, तो सेल्स में क्या लिखेंगे, by cash, by cash, by discount, sorry by discount allowed, by cash नौ हजार पाँच सौ, बाय डिस्काउंट अलाउड पाँच सौ, क्लियर। उसके बाद last entry salary to cash, तो सैलरी में लिखेंगे टू कैश, कैश में लिखेंगे बाय सैलरी। तो ये रहा कैश, कैश में लिख देता हूं, नया ledger बनाएंगे सैलरी, सैलरी में लिखेंगे टू कैश, क्लियर, सैलरी में लिखेंगे टू कैश। तो ये हो गया all entry posted into ledger. ये प्रोसेस को बोलते हैं पोस्टिंग। अब हम सीखेंगे बैलेंसिंग। बैलेंसिंग कैसे करते हैं, ध्यान देना। पहले दोनों साइड का टोटल करेंगे, देखो दोनों साइड का टोटल करेंगे तो कौन सा साइड का ज्यादा आ रहा है ध्यान देना। डेबिट का आ रहा है पचास हजार और नौ पाँच सौ, पचास, पाँच लाख और नौ पाँच सौ, पाँच लाख नौ हजार पाँच सौ, और क्रेडिट का आ रहा है ट्वेंटी थ्री। कौन सा ज्यादा है? डेबिट का ज्यादा है, तो जो ज्यादा है उसको दोनों साइड में लिखेंगे। तो पाँच लाख नौ हजार पाँच सौ ये ज्यादा है, इसको दोनों साइड में हम लिखेंगे, ठीक है। अब हम देखेंगे कौन से साइड में कम पड़ रहा है, तो ये साइड में कम पड़ रहा है, कितना कम पड़ रहा है कैलकुलेट करेंगे। तो देखो पांच लाख नौ हजार पांच सौ से तेईस हजार जाएगा तो कितना बचेगा, four eighty six five hundred. Four eighty six five hundred का शॉर्टफॉल है। इसको तीस तारीख का डेट में लिखेंगे by balance C by D, which means carried down, ठीक है। और फिर ये मंथ कंप्लीट हो गया, अब नेक्स्ट मंथ शुरू होगा तो इधर ऑपोजिट साइड में आएगा एक पांच को, इधर तीस चार को खत्म हुआ, इधर एक पांच को स्टार्ट होगा। To balance B by D which means brought down four eighty six five. अब फिर उसके बाद मई का ट्रांजेक्शन शुरू करेंगे। समझ में आ रहा है? एक बार रिपीट कर देता हूं, दोनों साइड का टोटलिंग करेंगे, जो साइड का ज्यादा होगा उसको दोनों साइड में लिखेंगे। उसके बाद देखेंगे किधर कम पड़ रहा है। यहाँ कम पड़ रहा था क्रेडिट में, तो क्रेडिट में लिखे बाय बैलेंस कैरेट डाउन, जितना कम पड़ रहा है four eighty six five hundred, ये कैरेट डाउन हुआ। ऑपोजिट में एक दिन बाद, ये तीस चार है, ये एक पांच है, एक पांच है, ये, ये तीस चार है। एक दिन बाद हम करेंगे ब्रॉट डाउन, यहाँ लिखते हैं कैरेट डाउन, यहाँ लिखते हैं ब्रॉट डाउन, ठीक है। ये कैरेट डाउन आया क्रेडिट साइड में, ये आया यहाँ पे डेबिट साइड में। क्लियर है? ऐसे ही हर एक ledger को हम बैलेंस कर सकते हैं। देखते हैं ट्राई करके कैपिटल अकाउंट को, ठीक है। देखना, पहले दोनों साइड का टोटलिंग करेंगे। डेबिट साइड का टोटल जीरो, क्रेडिट साइड का टोटल पांच लाख, तो पांच लाख ज्यादा है, इसको दोनों तरफ लिखेंगे, ठीक है। अब किधर कम पड़ रहा है, डेबिट में कम पड़ रहा है, तीस चार को लिखेंगे बाय बैलेंस, सॉरी बाय नहीं, ये कौन सा साइड है, ये टू साइड है, तो two, to balance carried down.
पाँच लाख पूरा कम पड़ रहा था। और ये नेक्स्ट डे होगा ब्रॉट डाउन ऑपोजिट साइड में, तो एक पाँच नेक्स्ट डे ये साइड में होगा brought down. Clear. Next purchase, ऐसे हर एक ledger को हम बैलेंस कर सकते हैं। इधर टोटल कितना आ रहा है, बीस हजार आ रहा है इधर, तो इधर कितना आ रहा है जीरो, तो इधर भी कितना लिखेंगे, बीस हजार लिखेंगे इधर भी, ठीक है। अब कितना कम पड़ रहा है, क्रेडिट में कम पड़ रहा है, तीस चार को बाय बैलेंस कैरेट डाउन बीस हजार, तो ऑपोजिट में ब्रॉट डाउन करेंगे, to balance brought down twenty thousand. Clear. Next discount receive दो हजार, दो हजार, इधर कम पड़ रहा है डेबिट में, टू बैलेंस कैरेट डाउन दो हजार। नेक्स्ट डिस्काउंट अलाउड, इधर टोटल आ रहा है कितना, पाँच सौ, इधर जीरो, तो इधर भी क्या लिखेंगे, पाँच सौ। यहाँ कम पड़ रहा है, बाय बैलेंस कैरेट डाउन पाँच सौ, इधर आएगा टू बैलेंस ब्रॉट पाँच सौ। क्लियर है ये। नेक्स्ट सिमिलरली सेल्स, सेल्स में इधर जीरो आ रहा है और उधर दस हजार आ रहा है, तो इधर भी कितना लिखेंगे, दस लिखेंगे, इधर भी लिखेंगे दस हजार। कैरेट डाउन यहाँ पे आएगा।
ठीक है, कैरी डाउन हुआ, इधर हुआ brought. Similarly last salary, salary इधर पाँच हजार, इधर जीरो, को भी लिखेंगे पाँच हजार। क्लियर। तो ये हो गया सैलरी अकाउंट। तो ये हो गए सारे के सारे लेजर्स का बैलेंस। अब तुमको एक चीज और बताता हूँ जो बहुत इंटरेस्टिंग है इसमें, वो ये देखना ध्यान से, ठीक है। अब तुम बताओ कैश क्या है? कैश एसेट है, और एसेट का कौन सा बैलेंस होना चाहिए? सर एसेट का तो डेबिट बैलेंस होना चाहिए, बिल्कुल एसेट का होना चाहिए डेबिट बैलेंस, राइट। तो कैश अकाउंट का अगर तुम ब्रॉड डाउन देखोगे तो वो जरूर कौन से साइड में आएगा? ऑन द डेबिट साइड। जिसका जो बैलेंस है उसका ब्रॉड डाउन जो है वो उसी साइड पे आएगा। जैसे कैश अकाउंट है, कैश का ब्रॉड डाउन जो है हमेशा डेबिट पे ही आएगा। सिमिलरली कैपिटल, कैपिटल का क्या होता है? क्रेडिट बैलेंस होता है। तो कैपिटल का जो ब्रॉड डाउन है वो कौन से साइड में आएगा? On the credit side. Clear. Next purchase, purchase तो एक्सपेंस है, एक्सपेंस का होता है डेबिट बैलेंस, इसका ब्रॉड डाउन जो है it will come on the debit side. Discount received, income है, डिस्काउंट मिलना रेवेन्यू है, फायदा है, क्रेडिट बैलेंस होता है, तो इसका ब्रॉड डाउन जो है वो क्रेडिट साइड पे आएगा। क्लियर। डिस्काउंट अलाउड एक्सपेंस है, तो इसका ब्रॉड डाउन जो है वो डेबिट साइड पे। नेक्स्ट सेल्स रेवेन्यू है, इसका ब्रॉड डाउन जो है वो क्रेडिट साइड पे होगा। And last salary, salary expense है, एक्सपेंस का कौन सा बैलेंस होता है? डेबिट, तो इसका ब्रॉड डाउन भी डेबिट साइड पे आएगा। क्लियर। तो जिसका जो बैलेंस होता है उसका ब्रॉड डाउन हमेशा वही साइड पे आएगा। ध्यान रखना, कैरेट डाउन नहीं बोल रहा मैं, मैं बोल रहा हूं ब्रॉड डाउन। ब्रॉड डाउन जो है उसी साइड पे आएगा। क्लियर। तो this was about how to post ledgers and how to balance the ledger. आने वाले क्लासेस के अंदर इसको कंटिन्यू करेंगे। आज के वीडियो के लिए इतना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। Thank you and bye.